हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कल 8 अगस्त है, 8 अगस्त और रविवार का दिन है और आज के दिन नक्षत्र जो बना हुआ है वह Ravi pushya yog है। इस योग में यदि कुछ विशेष कार्य किए जाए तो आपको सफलता निश्चित रूप से मिलती है। कुछ विशेष काम जैसे कि स्वर्ण खरीदना हो गया, कोई पूजा पाठ करना हो गया, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना हो गया, तो यह सारे विशेष कार्य हैं। लेकिन यह योग सिर्फ एक योग नहीं है, आज के दिन sarvarth Siddhi yog भी बना हुआ है। और अगली चीज़ है कि अमावस्या वैसे ही है, तो आज की अमावस्या को हरियाली अमावस्या भी कहते हैं। इसकी जो डिटेल वीडियो है मैंने इसके पहले अपलोड कर चुकी हूँ मैं, तो आप उसको भी देख करके पूरी तरीके से जान सकते हैं कि अमावस्या के नियम क्या है, अमावस्या तिथि में आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन आज की जो वीडियो है इसमें आप सिर्फ दो उपाय जानेंगे। यह दो उपाय आपको अब तक जो चीज़ें प्राप्त नहीं हुई आपके लाख परिश्रम के बाद, वह आपको दिलाने में आपको पूरी तरह से सहयोग करेंगे। कारण बता दूं कि कारण एक तो ग्रहों का ऐसा संयोग बना हुआ है और हमारे जो शास्त्र हैं, हमारा जो धर्म है, उसमें ग्रहों का विशेष योग संयोग की बहुत बड़ी महिमा बताई गई है। कहा गया है कि यदि शुभ समय में कुछ विशेष शुभ कार्य कर लिए जाते हैं तो मात्र उनके करने से ही हमें सफलता प्राप्त हो जाती है। तो ऐसा ही कल का संयोग है। तो चलिए आपको बता दूं कि करना क्या है। तो दोस्तों, यह योग जो है मात्र कुछ घंटों का ही है, पूरे दिन आपको यह शुभ संयोग यानी कि Ravi pushya yog का लाभ नहीं मिलने वाला है। तो जब तक आपको यह उपाय जान करना है, यानी कि जब तक यह समय रहेगा तभी तक आपको इस उपाय को पूर्ण कर लेना है, इस बात को ध्यान रखें। एक बात मैं पूरी तरह से बता दूं कि कल अमावस्या तिथि है और रविवार भी है। जैसा कि आपको पता होगा कि अमावस्या तिथि में पीपल सींचना बहुत ज़्यादा पुण्यदायी माना जाता है, लेकिन मैंने अपनी पहली वीडियो में डिटेल में आपको समझा दिया है, लेकिन इस बार फिर बता रही हूँ कि कल के दिन आप पीपल को सींचना, उनकी पूजा मत कीजिएगा, उसके बदले आप महादेव की पूजा कीजिएगा। और दोस्तों, मेरा मानना तो ऐसा है कि आपका कोई भी काम यदि आप चाहते हैं जीवन में उन्नति तरक्की करना, तो पहले सबसे पहले शुरुआत ही इनकी पूजा से करें। तो आज बात मैं करने वाली जो हूँ, सबसे पहले सुबह आपको जगना है। जैसे कि एक बार फिर बता दूँ आपको कि जगना जो है ब्रह्म मुहूर्त में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, खासतौर से अमावस्या तिथि में। तो अब आपको करना यह है कि जगने के बाद सूर्य निकलने का इंतज़ार करना है। वैसे तो मैं बताती हूँ कि जब आप पूजा करें तब आप जल से दे सकते हैं, लेकिन pushya nakshatra का संपूर्ण लाभ यदि लेना है तो उगते हुए सूर्य को जल देना होगा। जल देने की वही विधि है जो हमेशा आपको मैं बताती हूँ, तो वही विधि है। लाल रंग का कोई वस्त्र धारण कर लीजिए, क्योंकि दिन विशेष है, रोज वाला दिन नहीं है, तो आज लाल रंग का वस्त्र धारण कर लें, तांबे का बर्तन ले लें और लोटे में जो है कि अक्षत ले लें, फूल यदि प्राप्त हो तो वो ले लें, लाल चंदन ले लें, लाल चंदन यदि नहीं मिल पा रहा है तो थोड़ी सी रोली ले लें, गुड़ डाल लें और ये सारी चीज़ें लेकर के ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः ऐसा बोलते हुए आप जो है सूर्य को अर्घ प्रदान करें। दोस्तों, मैंने बताया कि कुछ विशेष संयोग है, तो विशेष संयोग में यदि आप चाहें तो आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ कर सकते हैं। अब इससे होगा क्या, तो देखिए, यदि आपके पिता से संबंध अच्छे नहीं हैं, यानी कि पिता से बार-बार आपके झगड़े होते हैं, या फिर आपका कोई बच्चा जो कि पिता से उसकी नहीं बनती है, तो आप उन्हें भी इस उपाय को करा सकते हैं। अगली चीज़ बता दूं कि यदि कोई पैतृक संबंधी आपको मिलने में समस्या आ रही है तो उसमें भी बहुत हद तक राहत होगी, क्योंकि ये संयोग जो है शुभ संयोग है। प्रतिदिन आप जल देते हैं, लेकिन आज का जल देना बहुत अधिक खास होने वाला है। यदि सरकारी नौकरी के लिए आप बहुत समय से प्रयास करते हैं तो आप इस उपाय को करके देखिए, जीवन में किस तरह से सरकारी नौकरी के रास्ते खुलने लगते हैं। दोस्तों, यदि मोटे शब्दों में बता दूं तो यदि किसी को सरकारी नौकरी चाहिए, बहुत अधिक प्रयास परिश्रम कर रहे हैं, तो उनको सूर्य की आराधना तुरंत शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि सूर्य ही ऐसे बलवान ग्रह है कि जो कि कुंडली में मजबूत होने से सरकारी नौकरी के योग बनने लगते हैं। तो ऐसा आज के दिन से आपको शुरू करना चाहिए। यदि कर रहे हैं तो अब जो है कि आपको आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। हो सकता है आपके पास समय कम हो, आप नहीं कर सकते हैं, तो आप इसको सुन लीजिए। सुनने का भी यानी कि श्रवण का जितना वाचन का लाभ होता है उससे थोड़ा ही कम श्रवण का होता है। तो मेरा मानना है कि यदि कुछ नहीं करते हैं तो उससे अच्छा कुछ करना है, सुन लीजिए कम से कम, ये भी बहुत अधिक लाभप्रद होगा। अगली चीज़ बता दूं दोस्तों कि sarvarth Siddhi yog है और Ravi pushya nakshatra और अमावस्या है। इस तिथि में भगवान विष्णु का अभिषेक बहुत अधिक श्रेष्ठ माना जाता है। भगवान विष्णु का यदि आपके घर में शंख हो, वैसे तो मुझे, मुझे पता है सबके घर में शंख होगी ही होगी, चाहे साधारण शंख हो या दक्षिणावर्ती शंख हो, तो शंख जरूर होती है सबके घर में। तो शंख में जल भर के और भगवान विष्णु का अभिषेक करें। भगवान विष्णु का अभिषेक करते समय आपको विष्णु सहस्त्र नाम के मंत्रों का जप करना है। हो सकता है कि आपके घर में जो है आप विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ने की जो पुस्तक है वो ना हो, कोई भी समस्या हो सकती है, तो आप कम से कम सुन लीजिए, क्योंकि मैंने बताया है आपको कि वाचन और श्रवण दोनों में बहुत कम अंतर होता है। कम से कम अगर यदि आप पढ़ नहीं सकते हैं किसी भी कारण से तो उसे सुनिए, सुनने का भी बहुत बड़ा लाभ है। तो इसे सुनते हुए और मुंह में जपते हुए भगवान विष्णु के मंत्रों का और अभिषेक कीजिए। थोड़ा सा जल, हाँ, अभिषेक के जल में आपको पीला चंदन भी डालना है। पीला चंदन जरूर डालें, डाल करके अभिषेक करें। थोड़ा सा जल आप इसमें बचा लें शंख में, भगवान विष्णु को स्नान कराने के बाद, अभिषेक कराने के बाद, और इसे पूरे घर में अपनी तिजोरी में जो है अच्छी तरह से छिड़काव करें। ध्यान रखें ज़मीन पर न पड़े जिससे आपके पैरों में लगे, ऐसा न करें। दीवारों पे अपने घर में मतलब ऊपर ऊपर छिड़क सकते हैं, लेकिन पैरों में न आए जल, इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, इस उपाय को मात्र करने से माँ लक्ष्मी की असीम कृपा होती है, क्योंकि ये मुहूर्त जो है बहुत विशेष मुहूर्त है। इस समय यदि आपने शिवलिंग पे एक लोटा जल चढ़ाया, भगवान विष्णु का अभिषेक किया, किसी मंत्र को जपा, सूर्यदेव को जल दिया, तो समझिए कि आप अचल जो पुण्य के भागीदार होते हैं वो बन जाते हैं, क्योंकि ये नक्षत्र विशेष नक्षत्रों में एक है। यानी कि सत्ताईस नक्षत्रों में एक नक्षत्र pushya nakshatra को माना जाता है और इसकी विशेषता तब और अधिक बढ़ जाती है जब ये गुरुवार और रविवार को पड़ जाता है। अब दूसरी चीज़ आपको बता दूं दोस्तों कि अब इसको करने के बाद जो है आपको मंदिर ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि आज के दिन जो है अमावस्या है। शिवलिंग का अभिषेक करें, पूजन करें। पति पत्नी के बीच यदि किसी प्रकार का अनबन है तो दोनों मिलकर के आज पूजन करें। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ उनके जीवन में बहुत अच्छी मिठास ला देते हैं। तो दोस्तों यदि आपका कोई कार्य रुक रहा है तो आज के दिन पूजा प्रार्थना जरूर प्रारंभ करें, क्योंकि तिथि अमावस्या की है और अमावस्या तिथि का हमारे शास्त्रों में विशेष महत्व माना जाता है। आज के दिन मैंने आपको जो पहली वीडियो में बताया है बहुत अच्छी तरह से बताया है। मेरी इच्छा है कि एक बार आपने उस वीडियो को भी जरूर देखना चाहिए, क्योंकि उसमें आपको अमावस्या तिथि से जुड़ी, Ravi pushya nakshatra से जुड़े हुए बहुत सारी जानकारियां प्राप्त होने वाली हैं। तो एक बार उस वीडियो को देखें दोस्तों और इस तरह से पूजा आराधना करें कि आपके पुण्य बढ़े। ध्यान दीजिए मेरी बातों को, आपके पुण्य बढ़े। आप बात को शायद समझ रहे होंगे कि जब आपके जीवन में आपके पुण्य बढ़ते हैं, यानी कि आपके जो अच्छे कर्म होते हैं उनका उदय होता है, तो आपने जो भी कुछ बुरा किया, जो भी कुछ आपके जीवन में अच्छा नहीं चल रहा है, वो सारे उसके आगे जलकर भस्म होते जाते हैं। और दोस्तों देवाधिदेव महादेव को तो वैसे ही कहा गया है कि बुरे कर्मों को जलाकर भस्म करने में सबसे प्रथम स्थान उनका आता है। तो इसलिए मैं आपको बताती हूँ, कोई कार्य करे, कुछ भी करे, सबसे पहले महादेव की शरण में रहे। तो दोस्तों ये जानकारी उम्मीद है बहुत ज़्यादा आपको लाभ देगी। और ये जो शंख वाला मैंने प्रयोग बताया इसे तो कल जरूर कीजिएगा। दूसरी चीज़ कि बहुत लोग बोलेंगे कि शंख नहीं है उनके घर में या फिर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ नहीं कर सकते, तो मैंने सुनने का उपाय भी आपको बताया, ये भी कर लीजिएगा। कुछ नहीं आ रहा है आपको तो भगवान विष्णु को कुछ भोग लगा दीजिएगा। पीला अगर केला आपको मिले तो पीला चीज़ें जो है भगवान विष्णु को विशेष प्रिय होती हैं, तो ये चढ़ा करके तुलसी दल के साथ जो है विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, तब भी माँ लक्ष्मी की कृपा होगी, क्योंकि आपने विष्णु जी की आराधना की। तो इस कार्य को आप कीजिए, देखिए जीवन में कैसे आनंद आता है। और दूसरी चीज़, प्रार्थना करना ना भूलें। यदि आपकी कोई कष्ट है, मन की बात है, तो आज शिवलिंग में जाकर के प्रार्थना करें, शिवालय में जाकर के प्रार्थना करें, भगवान विष्णु के सम्मुख प्रार्थना करें। दोस्तों आज शुभ मुहूर्त में आपकी प्रार्थना जो है पूर्णतया भगवान स्वीकार करें। अब स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि यह मुहूर्त जो है कितने समय का है। तो 8 अगस्त Ravi pushya nakshatra, sarvarth Siddhi yog एवं अमावस्या, यह सुबह पाँच बजकर इकतीस मिनट से नौ बजकर उन्नीस मिनट तक है। तो इस मुहूर्त को आप नोट कर लें, याद कर लें और कल सुबह इस मुहूर्त में ही जितने उपाय मैं बताऊँ पूरी कोशिश कीजिए उतने में ही करें, क्योंकि इसका संपूर्ण लाभ लेना है तो ना जो समय है उसका भी ध्यान रखना होगा। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।